Assalamualaikum, welcome to cook with Ayesha. मैं हूं आयशा और आज आपके साथ शेयर कर रही हूं Spring roll बनाने की recipe. Perfect crispy crunchy spring roll बनाकर तैयार करेगी। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर चालू रखेंगे और इसमें हम एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। साथ में ही हम इसमें एक बड़ा चम्मच बारीक बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे और एक बड़ी चम्मच बारीक बारीक कटा हुआ अदरक डाल देंगे। टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्चें ले, हरी मिर्चों को भी बारीक बारीक चॉप करके यहाँ ऐड कर दे। दो मिनट तक चलाते हुए हमें इसे सौटे करना है। अदरक लहसुन की जो कच्ची टेस्ट है वो खत्म हो जाएगी। फिर हमें इसमें चिकन ऐड करना है। हमने 200 ग्राम बोनलेस चिकन को धोकर पानी और नमक के साथ उबाल लिया था। चिकन बॉईल हो गया, फिर उसको ठंडा करके हमने इस तरह श्रेड कर लिया है। अदरक लहसुन का जो कच्चापन है वो खत्म हो गया है। अच्छे से सोटे हो जाने के बाद हम इसमें चिकन डालेंगे। चिकन को हमें दो मिनट तक भून लेना है। चिकन जब अच्छे से भून जाएगा तब हमें इसमें वेजिटेबल ऐड करनी है। वेजिटेबल को मैंने पतला पतला और लंबा लंबा कट किया है। आप अपने हिसाब से वेजिटेबल कट कर सकते हैं। वेजिटेबल में हमने यहाँ पर लिया है हरी प्याज का वाइट पार्ट, ये आधे कप से थोड़ी ज्यादा है, ये यहाँ पर ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम अभी मीडियम है। यहाँ पर हमने एक कप पत्ता गोभी को भी इस तरह लंबा लंबा काट कर ले लिया है। ये एक कप फुल पत्ता गोभी हम ऐड कर रहे हैं। एक कप से थोड़ी कम हमने गाजर ली है। गाजर को भी हमने इस तरह पतला पतला लंबा लंबा कट करके ले लिया है। गाजर भी यहाँ ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च ली है एक चौथाई कप। वेजिटेबल के साथ ही हमें इसमें ऐड करना है एक बड़ी चम्मच भरकर दरदरी कुटी हुई लाल मिर्च, एक बड़ी चम्मच भरकर दरदरी कुटी हुई काली मिर्च। मैंने एक छोटी चम्मच नमक डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। एक बड़ी चम्मच मैंने यहाँ डार्क सोया सॉस डाल दिया है। एक बड़ी चम्मच भरकर विनेगर डाला है। एक बड़ी चम्मच भरकर मैंने यहाँ रेड चिली सॉस ऐड किया है और दो चम्मच मैंने यहाँ टोमेटो सॉस ऐड कर दिया है। नमक का इस्तेमाल ध्यान से करें, सब सॉसेस में नमक होता है, इसलिए आप नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। Spring roll बनाने की मेन टिप्स यहीं पर है। इस पॉइंट पर गैस की फ्लेम को हाई कर दें और हाई फ्लेम पर लगातार चम्मच चलाते रहें और दो से तीन मिनट तक इसे हाई फ्लेम पर पकाएं। दो से तीन मिनट के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर दें। गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद इसमें हरी प्याज का जो हरा पार्ट आता है वो बारीक बारीक कट करके ऐड करें और बंद फ्लेम में ही इसको अच्छे से मिक्स कर दें और इसको रूम टेम्परेचर आने के लिए रख दें। Spring roll की जो स्टफिंग होती है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है। हम इसको बनाते हैं उस पॉइंट पर अगर पानी रिलीज हो जाता है वेजिटेबल से तो ये सारी स्टफिंग एकदम ही सॉगी हो जाती है और Spring roll को फ्राई करने के बाद भी Spring roll क्रिस्पी नहीं बनते हैं। आप स्टफिंग देख सकते हो, एकदम ही परफेक्ट स्टफिंग बनकर तैयार हुई है।
एकदम खिली खिली बनी है। यही टिप्स से आप Spring roll की स्टफिंग को हाई फ्लेम पर पकाएं, जिससे आपकी स्टफिंग सोगी नहीं बनेगी। हमने यहाँ पर Spring roll बनाने के लिए रेडीमेड शीट्स का इस्तेमाल किया है। दो चम्मच मैदे में पानी ऐड करके हमने स्लरी बना ली है मैदे की, जिससे हम सील करेंगे Spring roll. हमने यहाँ पर शीट पर एक बड़ी चम्मच स्टफिंग रख दी है। आप देख सकते हो वीडियो में इस तरह Spring roll को हमें सील कर लेना है। बहुत ही आसान है। आप इस रेसिपी को ट्राई करें, आपकी स्टफिंग एकदम ही परफेक्ट बनेगी। बस ध्यान रखना है, सारी वेजीज, सॉसेस और मसाले ऐड करने के बाद गैस की फ्लेम को हाई करके लगातार चम्मच से चलाते हुए इसे दो मिनट तक पकाएं। फिर आप गैस की फ्लेम को बंद कर दें, जिससे वेजीज एकदम ही खिली खिली रहेगी और वेजीज में अपना क्रंचीनेस बाकी रहेगा। आप वीडियो में देख सकते हो, इस तरह आप Spring roll को फोल्ड करना सीख सकते हो अगर आपको Spring roll फोल्ड करना नहीं आता है। हमने यहाँ पर इसी तरह सारे Spring roll बनाकर तैयार कर लिए। इस मिक्सचर से आपके 40 से 50 Spring roll आसानी से बनकर तैयार हो गए। Spring roll बनकर तैयार है। इस पॉइंट पर आप Spring roll को जिपलॉक बैग में या एयर टाइट कंटेनर में रखकर फ्रीज भी कर सकते हो। रमज़ान महीने के लिए, एक महीने के लिए आप इसे फ्रीज कर सकते हो। अब हमें Spring roll को फ्राई करना है। Spring roll को फ्राई करने के लिए मीडियम टेम्परेचर पर ऑयल को गर्म करें और Spring roll को मीडियम टेम्परेचर पर ही फ्राई करें, जिससे Spring roll ऊपर से एकदम ही क्रिस्पी और क्रंची बनेंगे। हमने यहाँ पर सारे टिप्स और ट्रिक्स शेयर किए हैं आपके साथ। इन टिप्स और ट्रिक्स का ध्यान रखते हुए आप Spring roll बनाएंगे तो आपके Spring roll एकदम ही क्रिस्पी और क्रंची बनकर तैयार होंगे। अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है हमारे Spring roll पर। इस पॉइंट पर हमें इसे यहाँ से निकाल लेना है और अपनी पसंद की डिप के साथ इसे सर्व कर लेना है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही नई नई रेसिपीज के लिए हमारे चैनल Cook With Ayesha को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेट करना ना भूले, जिससे हमारी आने वाली रेसिपीज की वीडियो आपसे मिस न हो। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमें कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। Bye bye.